नमस्ते, खेड़े कर होमेड में आपका स्वागत है, आज हम आपके लिए लाए हैं केरी के पने की रस्पी, ये गर्मियों में बहुती फाइदे मन्द होती है, तो चले शुरू करते हैं केरी पना बनाने के लिए हमने लिया है साड़े तिन सो ग्राम कच्चा आम जिसे केरी भी कहते हैं, देर सो ग्राम शक्कर, एक चम्मच हमने लिया है भुना हुआ जिरेक का पाउडर, एक चम्मच काला नमक, एक चोथाई चम्मच काली मिर्ज पाउडर और साधा नोसा साधा सबसे पहले हम केरी के ऊपर वाला ये जो हिस्सा होता है ये काट के अलग कर देंगे ये दिखिए ऊपर वाले हिस्से को हमने अलग कर दिया है अब हम एक कुकर लेंगे कुकर में हमने थोड़ा सा पानी डाला है और जाली को अंदर की तरफ रख दिया है अब हम कुकर का बरतन लेंगे, इसमें हम एक ग्लास पानी डालेंगे, अब हम इसमें केली डालेंगे, अब हम इस कुकर के बरतन को कुकर के अंदर रख देंगे, अब हम кुकर का ढक्कन लगाकर इसे गेस पर 1 or 2 चीmore होने तक रखेंगे एक सिटी हो चुकी है अब हम गेस बंद करदेंगे और केरी को रूम टेंब प्रेचर पर ठंडा होने के लिए रख देंगे केडी हमें ठंडी हो चुक है यह देखिए काफी अच्छे से केडी पक गई है अब हम इसका चिलका अलग कर देंगे चिलका हमने अलग कर दिया है, अब इसके गुद्य को अच्छे से मेश कर लेंगे, एकदम बारिक हम इसको मसल लेंगे, और गुट्ली को भी हम इससे अलग करते जाएंगे इसे एकदम बारिक हमें मेश करना है हाथ से, हमने सारी गुटले अलग कर लिये, अब हमें इसे अच्छे से मेश करना है हाथ से, आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी ग्राइन कर सकते हैं, पर इसका टेस्ट जो है, वो हाथ से मेश करने पर बहुत ही अच्छा आता है, यह नमक, काली लिच पाउडर, काला नमक, और शक्कर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, मैं इसे हाथ से मेश करने के बाद मैंने इसे मिक्सी में ग्राइन नहीं किया है, आप अगर इसे मिक्सी में ग्राइन कर रहे हैं, तो आप चाहें तो इसे छनने से, छानके इसके गूदे को भी अलग कर सकते हैं, और जो इसमें रस बचेगा, उस रस में आप ये सारी चीज सब्राइब ततक आज और यह से खुल रही रही है आप अंगे में निकार लेंगे परम springs लेए Casey हंटम अ UP यूग देवसे ब िभीध मेंकеци लिए और अमने अब सब्सक्रय संसित है और हम सब्सक्राइब धुल रहे हैं अब हम सबसे पहले परम सनुने ब्राइब ऑलें इसे मिक्स करते वे डालेंगे इसको मैंने 75% तक फील कर दिया है पने से अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ इसमें पानी की कॉंटिटी हम हमारे टेस्ट के कॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं अगर हम इसमें आइस क्यूब्स डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये देखिए हमारा टेस्टी केरी का पना बन कर विलकुल तयार है आप इसे ठंडा ठंडा सरव कीजिए ये बहुत ही टेस्टी लगता है और आप भी इस रेस्टी को ज़रूर ट्राइ कीजेगा और अगर आपको हमारी रेस्टी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले साथी बैल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो मिलते रहें धन्यवाद आपका देन शुब रहे